Hello everyone, I am Dharmendra, trainer of AiHouse India. आज हम इस वीडियो में कॉर्नर के लिए फुल ग्लास कैसे लगाते हैं वो आज हम जानेंगे, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। हम इसी थीम को सेम हम बनाएंगे। तो अब हम चलते हैं AiHouse के इंटरफेस पे। ये हमारा AiHouse का इंटरफेस है। हमने एक प्लान को ड्रा कर लिया है और इसी प्लान पे हम उस Corner Window को बनाएंगे जो हमारा फुल क्लियर ग्लास में होगा। तो हम अब चलते हैं इस रोमिंग मोड में, फिर इसके बाद इसकी कैसे कस्टमाइज़ हम करेंगे वो भी हम प्रोसेस को आगे जानेंगे। तो अब हम आएंगे कस्टमाइज़ में। इस Corner Window पे एक हम डोरवे लगाएंगे जो हमारा ओपनिंग डोरवे होगा इसी कॉर्नर पे। तो हम पहले टू डी में आते हैं, अब हम आते हैं कस्टमाइज़ में, फिर इसके बाद आते हैं हम एल्युमिनियम में। एल्युमिनियम में आकर के यहाँ पे हम आएंगे विंडो में, विंडो के बाद आएंगे वेब विंडो में। उसके बाद हमारा एक कॉर्नर का डोरवे होगा, ये कॉर्नर डोरवे है, इसे हम ड्रैग करके लगा देंगे ताकि उतनी एरिए की जो वॉल है वो उतनी हाइट हो जाएगी। फिर उसके अंदर हम ग्लास को इंस्टॉल करेंगे, वो भी हम बताएंगे कैसे करेंगे। ये आप देख सकते हैं इतनी ओपनिंग हो गई। अब इसके बाद हम आएंगे फ्री मॉडलिंग में, ताकि उसके साइड साइड का जो हमारा एक बॉर्डर होता है वुड का, उसकी कुछ डिजाइंस को बनाएंगे। हम ऑक्सिलरी लाइन ले लेते हैं, जो हमारी कितनी थिकनेस होगी इसको हम मेज़र करेंगे। तो हम 50 एम एम रखेंगे भी, चारों तरफ से 50 एम एम 50 एम एम करेंगे। तो ऑक्सिलरी लाइन से हम एक लाइन को क्लियर कर लेते हैं। ये हमारी 50 हो गई, इसे भी 50 ऑफसेट कर लेते हैं। फिर ड्रॉ में जा कर के लाइन को लेंगे, लाइन से हम उस एरिया को ड्रॉ कर देंगे। एक फ्रेम बनाएंगे 50 एम एम का, जिससे अब हम आगे लाइन में यहाँ से हम सिलेक्ट करते हैं। अब इसे हम जैसे हमारी ऑक्सिलरी लाइन गई है वैसे सीधे सीधे हम इसे ड्रैग कर लेंगे। लाइन को ड्रॉ करने के बाद फिर हम इसे स्ट्रेच करेंगे। ये हमने ड्रॉ कर लिया। अब हम इसे स्ट्रेच कर लेंगे, हंड्रेड एम एम कर लेते हैं। इसे प्रेस करके आगे की तरफ स्ट्रेच करेंगे और फिर हम इसे ग्रुप भी बनाएंगे।
हंड्रेड एम एम यहाँ देख रहे हैं स्ट्रेचिंग लिखा है, यहीं पे हम वैल्यू को पुटअप कर देते हैं हंड्रेड एम एम। अब इसे कंट्रोल प्रेस करके सभी को हम सिलेक्ट कर लेंगे, फिर कंट्रोल जी, अभी हमारा ग्रुप में हो जाएगा। अब इसे हम कॉपी करके हम इसके साइड में और फ्रंट में भी जहाँ पे रखना होगा इस फ्रेम को हम रख लेंगे। इसे हम सिलेक्ट करके मूव करके फिर उसके बाद शिफ्ट प्रेस करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा। हमने इसको हंड्रेड एम एम पे कॉपी कर लिया है और फिर इसे भी सेम प्रोसेस कर लेंगे। यहाँ से कॉपी करके यहाँ से फिर 90 डिग्री पे घुमा लेंगे ताकि नेक्स्ट में लगा सकें इसको, जो फ्रेम दिख रहा होगा। यहाँ से सीधा ड्रैग कर लिए। अब इसे टॉप्स पे आएंगे, टॉप से हम इसको घुमा लेंगे 90 डिग्री पे, प्रेस रोटेट, एक सीधे लाइन को डायरेक्शन दे करके हम इसे 90 डिग्री रोटेट कर लिए। अब इसे मूव करके उस कॉर्नर में ज्वाइन कर देंगे। अब जो एक्स्ट्रा निकल रहा है उसके ज्वाइन पे, उसे हम स्टिच करके हम बैक साइड में लगा लेंगे, फिक्स कर लेंगे। वो भी हम प्रोसेस करके दिखाते हैं। इसे पहले हम अनग्रुप कर लेंगे, अब थोड़ा सा इसे ऊपर कर लेते हैं। अब इसे हम प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद जो हमारा स्टिच है, स्टिच को हम बैक साइड में कर ले लेंगे। अब देख सकते हैं फिक्स हो गया। और अब सेम प्रोसेस हम इस साइड में भी वही कर लेंगे, इसे कॉपी करके। अब ये हमारा कंप्लीट हो गया फ्रेम का। अब हम ग्लास को रखेंगे। पहले एक बार हम देख लेते हैं व्यू को। देख सकते हैं इनर आउटर दोनों साइड फ्रेम लग गया है। अब टॉप से भी देख सकते हैं। अब इसके बाद हमारा ग्लास का होगा, ग्लास कैसे हम इंस्टॉल करेंगे। अब हम आते हैं कस्टमाइज़ में, फिर आते हैं सिस्टम कैबिनेट में। सिस्टम कैबिनेट के बाद हम आते हैं पार्ट्स में। पार्ट्स में यहाँ पे बहुत सारे टाइप्स के पैनल्स हैं और उसके नीचे ग्लास भी हैं, जिसमें से हम एक ग्लास को आपको ड्रैग करके दिखाएंगे और उसको साइज़ को भी चेंज करेंगे। हम ग्लास साइड पैनल को लिए हैं और इसके बाद हम इसके साइज़ को भी हम बढ़ा के दिखाएंगे कि उतने एरिया के फ्रेम में ये एडजस्ट कैसे होगा। इसे पहले प्रेस करेंगे, प्रेस जेड प्रेस करके इसको हम मूव कर लेंगे सेंटर में। इसको हम सेंटर में मूव कर लेते हैं, ये फिक्स है। अब इसके साइज़ को हम इसके साइज़ को हम बड़ा कर लेते हैं, जो हमारा डोरवे की एरिया जो ओपनिंग है उसमें एडजस्ट हो सके।
आप देख सकते हैं जो साइड में हमारी प्रॉपर्टी विंडो खुली है, वहाँ से हम इसके विड्थ डेप्थ हाइट को हम चेंज करेंगे।
यस सर मिल जाएगा।
हम इसकी डेप्थ को बढ़ा लेंगे, डेप्थ को हम चेंज कर लेते हैं। हम इसको वन थाउजेंड करके देखते हैं। अब थोड़ा सा हम इसे हम ड्रैग करके इसको कॉर्नर पॉइंट में लाएंगे, फिर हम पूरी साइज को एक साथ इसको बड़ा कर लेंगे।
सर मैं भेज रहा हूँ बस
पहले इसको कॉर्नर पर रख लेते हैं, ये हो गया। अब एक बार में इसकी साइज को हम बड़ा करेंगे ताकि एक तरफ की हमारी पैनलिंग क्लियर हो जाएगी ग्लास की।
परचेज।
हम इसको तो अब हम ये जो हमारा डेप्थ है ग्लास का, इसको भी थोड़ा हम एडजस्ट कर लेते हैं। इसे हम कर देते हैं टू थाउजेंड और इसके हाइट को भी कर देते हैं टू थाउजेंड टू हंड्रेड कर देते हैं। और इसे हम छोटा या बड़ा एडजस्ट भी कर सकते हैं। जैसे हम आप देख सकते हैं हमने टू थाउजेंड कर दिया और फिर इसके बाद टू थाउजेंड टू हंड्रेड भी कर देते हैं जो हमारा पहले वैल्यू था। और इसे हम कंट्रोल वी प्रेस करेंगे। कंट्रोल वी प्रेस करने से ये कॉपी कर लेंगे और फिर इसे हम 90 डिग्री पे रोटेट कर लेंगे। या तो आप यहाँ से रोटेट कर सकते हैं या आप पोजीशन में जा कर के रोटेट ऑप्शन में जा कर के जो जेड ऑप्शन है उस ऑप्शन में आप 90 डिग्री पुटअप कर देंगे और इंटर प्रेस कर देंगे, वो 90 डिग्री पे रोटेट हो जाएगा। फिर आप यहाँ से ड्रैग करके सीधा कॉर्नर टू कॉर्नर को ज्वाइन कर लें। इसके बाद आपका मॉडल कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसे कंट्रोल एस प्रेस करके फाइल को अपने सेव कर लें।